हेलो दोस्तों नवस्कार कैसे हैं आप आशा करते हों कि आप अच्छे होंगे आज हम धकंडपा के बारे में बात करेंगे जो जारखंड का एक खादेपदार्थ है इस रोटी को बनाने में किसी प्रकार की कोई रिफायन या तेल के आव सकता नहीं होती है सबसे पहले आप चावल भिंगा करें इसे पीश लीजिए आप इसे मिटी के बातन जिसे हम तावा करते हैं इसमें रोटी बनाए इसमें बनाने के लिए आपको तेल की आव सकता नहीं पड़ेगी तावा में टालने के बाद या दो से तीन मिनट में पक कर तयार हो जाता है फिर इसे आप निकाल कर चटनी या जेली के साथ अराम से खा सकते हैं अगर आपको यह जान कर यह अच्छी लगे हो तो आप इसे लाइक सेर और सुस्क्राइब करें धन्यवाद